प्रियो, मैं परमेश्वर का धन्यवाद करता हूँ एक बार फिर से कि उसने ये मौका दिया कि मैं एक बार फिर से खुदा के कलाम को आप लोगों के बीच में रख सकूँ। आज का शीर्षक आपने पढ़ा होगा, यहूदा इस्करियोती के लिए, जो परमेश्वर आज आपसे बात करने जा रहे हैं उसके जीवन चरित्र पे। एक गलती जो यहूदा इस्करियोती ने की और उस गलती का जो भुगतान उसने किया, वो सारी बातें इस वचन में आप सीखने पाएंगे। मैं मुख्य बात आपसे बांटना चाहता हूं, एक मौका जो गवा दिया गया, एक अवसर जो गवा दिया गया। प्रियो, जब आप इस कलाम को सुन रहे हैं, याद रखिएगा परमेश्वर आज के इस वचन से आपसे बहुत कुछ बात करेगा। वो आपकी दशा को, आपके जीवन की अवस्था को बताएगा। मैं चाहता हूं कि जब भी, जिस भी जगह पे खुदा आपसे बात करता है, उस बात को आप नोट डाउन करें और ज़रूर से हमें कमेंट्स में बताएं आपके जीवन की जो भी दशा है और खुदा के वचन ने आपसे जो भी बात करी, आप हमें कमेंट्स में ज़रूर से बताएं और हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे। मैं चाहता हूं इस वचन के दौरान जब प्रभु आपसे बात करे, यदि वो आपको तोड़े तो आप अंगीकार करते हैं तो वो अंगीकार आप हमें कमेंट्स में लिख सकते हैं, बता सकते हैं। कोई निवेदन है तो आप हमें भेज सकते हैं। और मैं निश्चय जानता हूँ जब आप अपने जीवन की दशा को खुदा के हाथों में सौंपेंगे तो वो निश्चय आपके जीवन की दशा को बदल देगा। प्रभु इस वचन के द्वारा आप सबको आशीष दे। इस वचन को पूरा सुनिएगा, अंत तक सुनिएगा और ज़रूर से आप लाइक भी करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस वचन को शेयर करिएगा ताकि बहुत सारे जीवन इस वचन के द्वारा आशीषित हो सके और उनकी लाइफ भी बदल सके। प्रभु आप सबको आशीष दे। हालेलुया। सो तैयार है इस खूबसूरत वचन को सुनने के लिए? अपने हाथ स्वर्ग की ओर उठाइए। पिता परमेश्वर, आपका धन्यवाद करता हूं आपके अनुग्रह, आपकी दया के लिए कि आप हमारे मध्य में हैं और इस वचन को संभालने वाले परमेश्वर हैं। प्रभु, आपका वचन कहता है कि पवित्र आत्मा ही है जो वचन के द्वारा लोगों के मनों को छेदते हैं। मैं विनती करता, आज जब ये आपका कलाम सुने खुदा, तो इनके मन छेद जाएं, इनके हृदय छेद जाएं, प्रभु yeshu के नाम में, आमीन। हालेलुया।
अ, मैं चाहता हूँ मेरे लिए एक जगह से पढ़ें बहन, इफिसियों की पत्री उसका 5 अध्याय और उसके 16 पद को। इफिसियों उसका 5 अध्याय और उसके 16 पद को।
अवसर को बहुमूल्य समझो,
अवसर को बहुमूल्य समझो क्योंकि दिन बुरे हैं।
क्योंकि दिन बुरे हैं, बुरे हैं।
परमेश्वर क्या कह रहे हैं? खुदा का कलाम क्या कह रहा है? कह रहा है कि अवसर को बहुमूल्य समझो क्योंकि दिन बुरे हैं। मैं सोचता हूं जब ये वचन लिखा होगा, मैं नहीं जानता उस समय उसकी कंडीशन क्या होगी, वहां दिन अच्छे दिन होंगे, हो सकता है अच्छे दिन हो, है ना। हमने बहुत सुना है अच्छे दिनों के विषय में, हो सकता है अच्छे दिन हो, पर खुदा कुछ कह रहे हैं, कलाम कुछ कह रहा है, कह रहा है अवसर को बहुमूल्य समझो क्योंकि दिन बुरे हैं। यानी कि खुदा बताना चाहते हैं, खुदा का कलाम बताना चाहता है, पिता बताना चाहते हैं कि हमें अपने अवसर को पहली चीज पहचानना है और दूसरी चीज उसे बहुमूल्य समझना है, बहुमूल्य समझना है। कई बार बहुत सारे जीवन ऐसे हैं जब उनके पास अवसर आता है, मौका आता है, है ना, जब उनके पास मौका आता है तो वो चूक जाते हैं। वो समझते नहीं है कि कितना इंपॉर्टेंट मौका मुझे मिला है, ये बहुमूल्य अवसर मुझे मिला है और मुझे इसका इस्तेमाल करना चाहिए। कितनों ने इस बात को सुना है? कई बार इस बात को हम सुनते हैं कि एक बार जो मौका आता है शायद वो दोबारा कभी ना मिले, है ना। कितने लोग जब कई बार एग्जाम से चूक जाते हैं, उन्हें लगता होता है कि हम ज़रूर से इसे क्वालिफाई कर लेते अगर हम चूकते नहीं, हम पहुंच जाते समय से, हम दे देते पेपर तो हम चूकते नहीं। तो वो क्या कह रहे हैं, वो इनडायरेक्टली यही कह रहे हैं हमारा अवसर चला गया, है ना। पर मैं आपको बताऊं, जो अवसर को बहुमूल्य समझते हैं, जो जानते हैं कि ये मौका मेरे पास आया है, नहीं जानता कि कल आएगा या नहीं आएगा और आज ही मेरे लिए मौका है, तो पता है वो बहुत कुछ बदलने की सामर्थ्य रखते हैं। हालेलुया। आपको मालूम है, एक नगर के पास एक मौका आया, एक अवसर आया, है ना। वो नगर जो नाश होने पर था, एक अवसर को उसने पाया और नाश होने वाला नगर न्याय करने वाला नगर बन गया। हालेलुया। नीनवे की बात कर रहा हूं। परमेश्वर ने एक मौका उस नगर को दिया, एक अवसर उस नगर को दिया और परमेश्वर ने अपने दास को भेज दिया, है ना। आप कहोगे अवसर कहाँ दिया था भैया? यस, अवसर नहीं दिया था परमेश्वर ने, पर पता है वो जान गए कि परमेश्वर दयालु है, वो दया करेगा, और उन्होंने उस चेतावनी को अपना अवसर बना लिया।
हालेलुया। वो चेतावनी क्या थी? अब से 40 दिन के बाद नीनवे उलट दिया जाएगा। ये चेतावनी थी, पर पता है इस चेतावनी को भी उन्होंने जान लिया कि ये मेरे लिए एक मौका बन सकता है, हमें इसे नहीं गंवाना है ना। उन लोगों ने जान लिया और इसी कारण से, क्योंकि उन्होंने अपना मन फिराया, उन्होंने अवसर को बहुमूल्य समझ लिया, 40 दिन उपवास में रहे, टाट ओढ़ लिया, राख पर बैठ गए, पश्चाताप किया। और bible में लिखा है, जब आप मत्ती रचित सुसमाचार को पढ़ेंगे तो वहां लिखा है, परमेश्वर ने कहा न्याय के दिन है नीनवे के लोग उठकर इस युग के बुरे लोगों के लिए क्या करेंगे? न्याय करेंगे, है ना, उठकर न्याय करेंगे। जो नाश होने वाले थे परमेश्वर ने उन्हें न्याय करने वाला ठहरा दिया। हालेलुया। किस कारण से? एक मौका, एक अवसर उनके पास पहुंच गया, उन्होंने उसे भुना लिया, उसे यूटिलाइज कर लिया और उनकी लाइफ बदल गई। हालेलुया। आज का जो मैं, अ, वचन लेके आया हूं, एक व्यक्ति है, आप सबने उसका कैरेक्टर जाना होगा, बहुत सारी बातें आपने सुनी होंगी यहूदा के विषय में। पर आज जो मैं आपसे बात कर रहा हूं वो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत खूबसूरत बात है। यहूदा के पास भी एक मौका था, मैं आपको बताऊंगा। एक मौका उसके पास आया था, वंडरफुल अवसर था कि वो अपने जीवन को प्रभु के हाथ में सौंप दे, पश्चाताप कर ले। पर पता है उसने मौका यूटिलाइज नहीं किया, अवसर को बहुमूल्य नहीं जाना, है ना। जब हम इसको आरंभ करते हैं, जब आप मत्ती रचित सुसमाचार उसके 26 अध्याय को पढ़ते हैं, आपको मालूम है उससे पहले लिखा है, 14 आयत से जो ऊपर की आयतें हैं उसमें लिखा है यीशु मसीह एक स्थान पर थे, बैतनिया में थे। बैतनिया में क्या हो रहा था? एक स्त्री आती है संगमरमर के पात्र में इत्र लेकर और उसे उड़ेल देती है। और यहूदा इस्करियोती और जो बाकी चेले थे ना, लिखा है bible के अंदर, वो कुड़कुड़ाते हैं, कुड़कुड़ाते हैं कि इतना महंगा इत्र क्यों बर्बाद कर दिया गया, क्यों इतने, अ, कॉस्टली इत्र को बर्बाद किया गया, ये गरीबों में दे दिया जाता। आपको मालूम है जब आप य-, यूहन्ना को पढ़ेंगे, जॉन के गॉस्पेल में पढ़ेंगे इस बात को, तो वहां लिखा है ये बात इसने इसलिए नहीं कही थी यहूदा ने कि उसे चिंता थी गरीबों की, है ना, भूखों की, पर इसलिए क्योंकि वो चोर था और जो कुछ पैसा डाला जाता था वो चुरा लेता था। आप समझ रहे मेरी बात? और यहीं पे जब ये बात होती है, यीशु कहते हैं, कहते हैं कि तुम इस स्त्री को क्यों सता रहे हो, क्यों ये बातें बोल रहे हो?
क्यों ये बातें आप कर रहे हो? इस स्त्री ने तो मेरे साथ भलाई करी है, इसने मेरे गाड़े जाने के लिए ये सब किया है, है ना। वो उसे बताते हैं, सबको डांट देते हैं और इस डांट को लेकर ही यहूदा बाहर निकलता है, गुस्से में निकलता है। और चौदह आयत से जब आप पढ़ेंगे तो वहां लिखा है वो जाता है किसके पास? याजकों के पास, शास्त्री फरीसियों के पास। कहता है मुझे बताओ क्या दोगे अगर मैं उसे पकड़वा दूं, है ना। एक योजना बनाता है, एक षड्यंत्र बनाता है yeshu मसीह को पकड़वाने के लिए। और bible में जब आप पढ़ेंगे मत्ती रचित सुसमाचार छब्बीस अध्याय को और चौदह से सोलह पद में, वो अपने षड्यंत्र को जानता है, जानता है ना, षड्यंत्र को बहुत बाखूबी जानता है, समझता है। वो जानता है कि मैं गलत हूं, मैं yeshu को पकड़वाना चाहता हूं। अब बात आरंभ होती है, yeshu मसीह फसह की तैयारी कराते हैं, फसह खाने के लिए कहते हैं कि जाओ इस स्थान पर फसह की तैयारी करो, हम खाएंगे। और जब वो सब मेज पे बैठे होते हैं, उस स्थान पे इकट्ठा होते हैं, yeshu मसीह एक बात कहते हैं। क्या कहते हैं? कहते हैं तुम में से एक जन मुझे पकड़वाएगा। यही कहते हैं ना, कहते हैं तुम में से एक जन मुझे पकड़वाएगा। और सब चेले कहने लगते हैं, क्या कहते हैं? कहते हैं हाँ परमेश्वर, क्या वो मैं हूं? क्या वो मो-, मैं हूं? क्या वो व्यक्ति मैं हूं? yeshu कुछ कहते हैं, है ना। आपको मालूम है एक व्यक्ति वहां पे था, एक व्यक्ति वहां पे था जिसका नाम यहूदा था, और वो ये बाखूबी जानता था, वो बाखूबी जानता था कि वो मैं हूं, है ना। आप अगर कोई चीज कर रहे हैं, आप गलत कर रहे हैं, आपको पता है कि ये आप करने वाले हैं, आपके दिमाग में ये षड्यंत्र चल रहा है, आपके दिमाग में ये योजना है, है ना। पर वो क्या कर रहा है आपको मालूम है? बहन इसे पढ़िएगा, क्या कहता है वो?
तब उसके पकड़वाने वाले यहूदा ने कहा, हे रब्बी, क्या वह मैं हूँ?
हाँ, वो कहता है हे रब्बी, क्या वो मैं हूं? अरे तू जानता है कि तू ही ने योजना बनाई है, तू जानता है कि तूने षड्यंत्र किया है, तू जानता है कि तू तेरे सामने सारी योजनाएं हैं कैसे yeshu को पकड़वाना है, तूने उसके लिए पैसे भी ले लिए हैं, सब कुछ कर लिया। उसके बाद जाकर भोला बन के कहता है yeshu क्या वो मैं हूं? अब समझिए, मैं एक गंभीर बात आपको बता रहा हूं।
आपको मालूम है एक मौका yeshu ने इसको दिया। पता है कैसे? जैसे इसने षड्यंत्र किया, जैसे इसने जाना कि ये क्रोध से भरकर बाहर गया, इसने कहा चलो मैं yeshu को पकड़वा देता हूं। इसने योजना बनाई, सब कुछ किया और उसके बाद आपको मालूम है ये बात yeshu मसीह जानते थे। अगर yeshu मसीह ये बात नहीं जानते तो वो नहीं कहते कि तुम में से कोई एक मुझे पकड़वाएगा। yeshu को पता था कि यहूदा योजना बना चुका है। yeshu मसीह को पता था ये मुझे पकड़वाएगा। इसके बावजूद भी yeshu मसीह ने उसे एक मौका दिया। आपको मालूम है, इसीलिए उसने कहा तुम में से मुझे एक पकड़वाएगा, एक जन जो मुझे पकड़वाएगा। पता है उसके बावजूद भी यहूदा इतना ज्यादा चालाक था, इतना ज्यादा वो अपने आप में इतना झूठा बन गया, इतना इनोसेंट बन गया कि मुझे कुछ भी नहीं मालूम। yeshu मसीह इस बात को जानते थे कि एक व्यक्ति मुझे पकड़वाएगा, और जब वो ये बात जानते थे उन्होंने एक मौके के रूप में वहां यहूदा को इस बात को बताया कि तुम में से कोई मुझे पकड़वाएगा, है ना। पर उसके बावजूद भी यहूदा ने क्या किया, और ज्यादा चालाकी, और ज्यादा चेहरे के ऊपर नकाब डाल लिया, और ज्यादा चतुर बन गया, और ज्यादा भोला बनकर yeshu से कह रहा है क्या वो मैं हूं। हालेलुया। आप समझ रहे मेरी बात को? yeshu मसीह चाहते थे कि यहूदा अपनी गलती को स्वीकार कर ले, है ना। क्रोध में आकर, गुस्से में आकर उसने योजना बना ली कि मुझे पकड़वाए, पर yeshu चाहते थे कि स्वीकार करे। पर पता है उसने स्वीकार करना उचित नहीं जाना, वरन और ज्यादा भोला बन गया। और जब yeshu मसीह ने कहा तू कह चुका, तो पता है ये बात yeshu मसीह भी जानते थे कि यहूदा वही शख्स है, और यहूदा स्वयं भी जानता था कि मैं ही वो व्यक्ति हूं। हालेलुया। इसके बावजूद भी वो छिपना चाह रहा था। आपको नहीं पता आज ये बहुत सारे जीवनों की दशा है, है ना। क्या आपको लगता है yeshu मसीह, आ, कोई भी बात ऐसी है जो आपके जीवन की yeshu मसीह नहीं जानते, पवित्र आत्मा नहीं जानते, खुदा नहीं जानता? हर एक बात परमेश्वर जानते हैं। जानते ना? भजन एक सौ उनतालीस में क्या लिखा है? एक और दो पद में लिखा है कि तू मेरे बारे में सब कुछ जानता है, है ना। मैं अपनी भाषा में बता रहा हूं, खुदा तू मेरे बारे में सब कुछ जानता है। वहां लिखा क्या है? तू मेरा बैठना जानता है, तू मेरा उठना जानता है, तू मेरा चलना जानता है, तू मेरा फिरना जानता है, तू हर एक बात को जानता है। परमेश्वर के कलाम में लिखा है तू मेरे लिए, तू मेरी सारी बातों को जानने वाला परमेश्वर है। उसके बावजूद भी हम जानते हैं कि खुदा हमारे बारे में सब कुछ जानता है, उसके बावजूद भी हम इतने चालाक बनते हैं, हम इतने चतुर बनते हैं, हम इतना झूठ बोलते हैं। झूठ के मामले में तो बात ही मत करिए, हम खुदा तक से झूठ बोलने की कोशिश करते हैं।
हालेलुया। होता है ना, हमारी दशा है, बिल्कुल साफ सुथरी बात आपसे कर रहा हूं, हमारी ये दशा है। यहूदा कहीं ना कहीं हमारे भीतर भी पाया जाता है, सिर्फ इस bible के भीतर नहीं है। यहूदा एक करेक्टर है और इस करेक्टर को आजकल हम लोगों ने ओढ़ लिया है। अब bible में जब यहूदा के विषय में लिखा है तो आप देखिएगा कि कहीं आपके भीतर तो ये नहीं पाया जाता। आप जानते हैं यीशु मसीह ने मेरे बारे में सब कुछ जान लिया है, उसके बावजूद भी जब आप चर्च में आते, कलीसिया में आते, लोगों से मिलते हैं तो क्या करते हैं आप? ऐसा प्रिटेंड करते हैं कि नहीं, मैं ऐसा नहीं हूं, मैं ऐसा नहीं हूं, मैं ऐसा नहीं करता, मेरी गलती नहीं है। आप समझ रहे हैं? अगर मैं दो जनों को यहां बुलाऊं और बात करूं, एक जना उसके पीछे मन में उसके बहुत कुछ भरा हुआ है, मन के अंदर बहुत कड़वाहट है, बहुत बुरी बातें हैं, ना जाने कैसी कैसी योजनाएं हैं, पर जब वो बहन आ जाए सामने तो हो हो कितनी खूबसूरती से हम सारी चीजें करते हैं। हैं बहन आ जाओ सामने जरा, इधर आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आप भी आ जाओ। पता है हम कैसे करते हैं? हमारे जीवन में यहूदा पाया जाता है, है ना। ये बहन है, इसे पता है कि मैं भीतर से कैसी हूं, है ना, भीतर से मैं बहुत खराब हूं, इस बहन के विषय में बहुत सारी कपट की बातें मेरे भीतर है, पर पता है क्या होता है, बहन आप उधर मुंह करो, उधर मुंह करो, है ना। अब ये बहन है, इसे पता है कि बहन के विषय में मैं कैसा सोच रखता हूं, कैसी बातें रखता हूं, तो पता है क्या करते हैं, है ना, अरे वो तो ऐसी है। अब ये बोल रही है, बोलो ना, ये तो ऐसी है, ये ऐसी है, तेरे बुरी बुरी बातें करती है, ये है, ऐसा है। बहन घूमो। अब जय मसीह की बहन, आप बहुत अच्छे हो, है ना, कितने कितने अच्छी अच्छी बातें आपके मुंह से निकलती है, है ना। आप मेरे बारे में कितना, मैं आपके लिए दुआ करूंगा, मैं आपके लिए दुआ करूंगी, बहुत अच्छी हो, है ना। फिर घूम जाओ और फिर वही सारी बातें। हालेलुया। समझ रहे ना, यही कर रहा था यहूदा। ये जानता था, पीठ पीछे यीशु मसीह के लिए षड्यंत्र बना रहा था, पीठ पीछे यीशु के लिए योजना बना रहा था, पर जब यीशु मसीह सामने है, यीशु मसीह उसे एक मौका दे रहे हैं, अंगीकार कर, मैं जानता हूं तेरे विषय में, मैं जानता हूं तेरा हृदय मेरे प्रति सच्चा नहीं है, मैं जानता हूं तेरे हृदय में कड़वाहट है, मेरे विरुद्ध योजना बना रहा है। पर उसके बावजूद यीशु ने उसे मौका दिया और पता जब मौका आया तो वो और ज्यादा चतुर बन गया, और ज्यादा चतुराई दिखाई। बड़े उससे कह रहा है, प्रभु क्या वो मैं हूं, है ना। कैसे कह रहा था? ऐसे तो बोल रहा होगा, प्रभु वो मैं हूं। ऐसे होता है, हमारे चेहरे ऐसे ही बदलता है, है ना। हमारे चेहरे के जो नकाब है ना, वो बहुत सारे, हम उन्हें बदल बदल कर प्रेजेंट करते हैं। इतना इनोसेंट बनने की कोशिश करते हैं कि हमें कुछ भी नहीं मालूम, परमेश्वर हमें कुछ नहीं मालूम, हम बिल्कुल सच्चे हैं। आपको मालूम है कहां से आया स्वभाव? आदम का।
आदम ने क्या किया था? जैसे ही उसे पता चला कि हाँ पाप हो गया है, गलती हो गई है, गुनाह हो गया है, तो पता है क्या कह रहा है yeshu मसीह? परमेश्वर आते हैं, आदम तो कहाँ है, सारी बातें करते हैं। परमेश्वर कहते हैं क्या तूने फल को खाया? आदम क्या कहता है, जिस स्त्री को तूने रखा उसने खिला दिया, जिस स्त्री को तूने मेरे साथ रहने को दिया उसने दे दिया। यही स्वभाव है। कितना चतुर बन रहा है। अरे परमेश्वर चाह रहा है कि तू स्वीकार कर ले, परमेश्वर चाह रहे है तू एक्सेप्ट कर, पर पता है चतुराई दिखा रहा है, चतुराई दिखा रहा है, इसने दिया प्रभु। हम ये नहीं, यही कर रहे हैं ना आजकल, यही करते हैं हम, बहुत ज्यादा चतुर बनते हैं परमेश्वर के सामने कि परमेश्वर हम नहीं कर रहे, देखो परमेश्वर इस भाई ने मुझसे पाप करा दिया है ना, इस भाई ने मुझसे गुनाह करा दिया, ऐसा हो गया वैसा हो गया। क्यों नहीं जाते परमेश्वर के सामने एक ईमानदार व्यक्ति की तरह कि परमेश्वर हाँ मुझसे हुआ, मेरी गलती है, मेरा फॉल्ट है। परमेश्वर यही चाह रहे थे। पर पता है अधिकतर लोग इस बात को स्वीकार नहीं करते कि उनकी गलती है, उनका फॉल्ट है। जब परमेश्वर उन्हें मौका देता है ना, अवसर देता है कि रिपेंट कर ले, मौका तेरे पास है, क्षमा मांग ले, पता है बहुत सारे जीवन गवा देते हैं, गवा देते हैं। मौका आता है और हम इग्नोर कर देते हैं, हम चतुराई में फंस कर रह जाते हैं। परमेश्वर के सामने भी हम कहते हैं प्रभु ये मेरी गलती नहीं है, ये तो उसकी गलती है, ऐसा हो गया वैसा हो गया, बहुत सारी बातें हम करते हैं, करते हैं ना, है ना। वही स्वभाव केन के अंदर आया। केन से परमेश्वर कह रहे थे, कह रहे तेरा भाई कहाँ है? तो केन क्या कहता है, मुझे नहीं मालूम। सब कुछ पता था, भाई को मार बैठा है, भाई की हत्या कर चुका है, भाई का खून बहा दिया, सब कुछ कर लिया। उसके बाद परमेश्वर आके कह रहे हैं कहाँ है? तो पता है क्या कह रहा है, इतना ज्यादा चालाक बन रहा है, इतना ज्यादा इनोसेंट बन गया है, कह रहा है मुझे नहीं मालूम मेरा भाई कहाँ है, मैं रखवा लूं, मुझे नहीं मालूम। अब वही चीजें आज बहुत सारे जीवन कैरी कर रहे हैं। सुनिएगा ध्यान से, परमेश्वर एक ही बात कहते हैं, कहते हैं अपने जीवन में ईमानदारी को लेके आओ, सत्यता को लेके आओ, सच्चाई के साथ चलो। जो सच्चाई, सच्चाई के साथ चलेगा, जो स्वीकार करने वाला जन है अपने पापों को, जो स्वीकार करता है कि मेरे जीवन में गुनाह हो गया, मेरे जीवन से पाप हो गया, गलती हो गई, पता परमेश्वर के वचन में लिखा है परमेश्वर उस पर दया करते हैं। हालेलुया। नीति वचन उसका 28 और उसका 13 क्या, क्या, क्या कहता है प्रभु का कलाम, पढ़िएगा बहन।
जो अपने अपराध छिपा रखता है उसका कार्य सफल नहीं होता, परंतु जो उनको मान लेता और छोड़ भी देता है उस पर दया की जाएगी।
हाँ जी, हाँ जी। परमेश्वर क्या कह रहे हैं? कह रहे हैं जो अपने अपराध मान लेता और छोड़ भी देता तो क्या होगा?
उस पर दया की जाएगी।
उस पर दया की जाएगी। प्रभु चाहते हैं आप पर दया करना। परमेश्वर चाहते हैं कि तुम पर दया हो। डजंट मैटर तुम्हारा पाप कैसा है, तुमने कितना बड़ा पाप किया, कितना छोटा पाप किया, कोई फर्क नहीं पड़ता परमेश्वर को। परमेश्वर की दृष्टि में छोटा पाप, बड़ा पाप, सारे पाप एक समान है। पाप पाप ही होता है, है ना, चाहे वो छोटा हो चाहे बड़ा हो। प्रभु क्या कह रहे हैं? जब कोई अपने अपराध को, अपने पाप को मान लेता है और उसे छोड़ देता है, उस पर दया की जाएगी। अब ये जिम्मेदारी किसकी है? कौन मानेगा अपने पाप को? मैं और आप। और जब हम अपने पापों को मानते हैं खुदा के सामने, परमेश्वर के सामने, कहते हैं परमेश्वर मैं अपराधी हूं, ये गलती मेरी है, ये सिन मेरा है, ये गुनाह मेरा है, भले ही मैंने किसी के द्वारा बहकाए जाके ये करा, भले ही मेरी गलतियां हुई, प्रभु कुछ भी है, पर ये मैंने किया है, लॉर्ड मेरा सिन है, मुझे क्षमा कर। आपको मालूम है परमेश्वर के वचन में क्या लिखा है? उस पर दया की जाएगी। याद रखिए, अगर आपने अपने अपराधों को छुपा लिया है, आप संसार से छुपा सकते हैं। यहूदा का षड्यंत्र, उसे लग रहा था किसी को नहीं मालूम, किसी को नहीं पता। यीशु मसीह ने क्षण भर में प्रकट कर दिया कि मुझे पकड़वाना चाहता है। आप समझ रहे हैं, यीशु को सब कुछ पता है आपके जीवन के बारे में। आप जब गलतियों में होते हैं, जब आप पाप में होते हैं, उस समय में भी परमेश्वर जानता है मेरा बच्चा इस अपराध को कर रहा है, इस गुनाह को कर रहा है, फिर भी वो अपनी दया दिखाता है और वो चाहता है कि आप स्वीकार करके परमेश्वर के सामने स्वीकार करें ईमानदारी से, लॉर्ड मेरे से हो गया, मुझे क्षमा कर दें। पता है परमेश्वर आपको क्षमा करेंगे, आपके गुनाहों को माफ करेंगे। पर पता है हम परमेश्वर के सामने जा जाकर झूठ बोलते हैं। परमेश्वर ने कहा कि क्या परमेश्वर मनुष्य है जो झूठ बोले? आप सोच के देखिए खुदा क्या कह रहे हैं। कह रहे हैं क्या परमेश्वर मनुष्य है झूठ बोले? खुदा जानता है मनुष्य बहुत झूठ बोलता है। आपका खुदा जानता है कि आप कितना झूठ बोलते हैं, कितने झूठे हैं। और अगर ये झूठ आपके अंदर बना हुआ है ना, पता है हम झूठ कैसे बोलते हैं? हम झूठ ऐसे नहीं बोलते एकदम अचानक से कोई घटना हो गई तो हमने झूठ बोल दिया। हम प्लान करके झूठ बोलते हैं, प्लान कर करके हम झूठ बोलते हैं। और हमें लगता है हमने इस भाई को, इस बहन को झूठ बोलकर बस सही कर दिया है ना, हम सेफ हो गए। पर पता है आपको बताना चाहता हूं, आपका खुदा आपके झूठ को जानता है, जानता है। उसके बावजूद भी वो आपको मौका देता है, उसके बावजूद भी वो आपको अवसर देता है कि आप मन फिरा लें, स्वीकार कर लें कि हाँ मुझसे हो गया। आपको बताना चाहता हूं भजन इक्यावन उसके छह पद में क्या लिखा है। पता है परमेश्वर किस बात से प्रसन्न होता है? भजन इक्यावन उसका छह पद।
51 वर्स 6।
देख, तू हृदय की सच्चाई से प्रसन्न होता है,
देख तो हृदय की सच्चाई से प्रसन्न होता है।
प्रसन्न होता है,
कौन कह रहा है? राजा दाऊद कह रहा है। एक अपराध में चला गया, उसकी क्षमा मांग रहा है खुदा से और कह रहा है परमेश्वर देख तू हृदय की सच्चाई से प्रसन्न होता है
प्रसन्न होता है और मेरे मन ही में ज्ञान
और मेरे मन ही में ज्ञान सिखाएगा।
ज्ञान।
हालेलुया। कह रहा है तो हृदय की सच्चाई से प्रसन्न होता है परमेश्वर और मेरे मन में ज्ञान सिखाएगा। एक राजा होकर परमेश्वर के सामने सच्चाई से अपने जीवन का गुनाह कबूल कर रहा है। कह रहा है लॉर्ड मैं सिनर हूं, मैं अपराधी हूं, मैंने हत्या करी, मैंने व्यभिचार किया परमेश्वर, पर मैं जानता हूं कि तू सच्चाई से प्रसन्न होता है। हालेलुया। अभी अपने पापों की बात नहीं कर रहा, पर वो जानता है, वो लॉर्ड को, अ, इनवाइट कर रहा है कि प्रभु मेरी सहायता कर, क्योंकि मैंने कलाम में ये बात जान ली है कि तू सच्चाई से प्रसन्न होता है। तू झूठ से घृणा करता, पर तू सच्चाई से प्रसन्न होता है। बहन पढ़िएगा जरा नीति वचन उसका 12 का 22 क्या कहता है? नीति वचन उसका 12 का 22।
झूठों से यहोवा को घृणा आती है,
झूठों से यहोवा को घृणा आती है, छल से घृणा करता है, झूठ से घृणा करता है।
घृणा,
परमेश्वर कह रहा है झूठों से यहोवा को घृणा आती है। आगे
परंतु जो विश्वास से काम करते हैं उनसे वह प्रसन्न होता।
जी, परंतु जो विश्वास से काम करते हैं, विश्वास का है का कि परमेश्वर दयालु है, वो दया करेगा। मैं अगर मान लूंगा अपने अपराध को, मैं अपने गुनाह को मान लूंगा, तो मेरा खुदा मुझे क्षमा कर देगा। जब वो विश्वास करते हैं तो परमेश्वर के वचन में लिखा है उनसे वो प्रसन्न होता है। हालेलुया। एक जगह से और पढ़िएगा नीति वचन उसका 11 और 20। नीति वचन उसका 11-20।
जो मन के टेढ़े हैं
जो मन के टेढ़े हैं
उनसे यहोवा को घृणा आती है,
उनसे यहोवा को घृणा आती है।
घृणा
आप मुझसे बेहतर जानते हैं कि आप मन के सीधे हैं या मन के टेढ़े हैं, और अगर टेढ़े हैं तो खुदा का वचन कह रहा है यहोवा को घृणा आती है,
घृणा आती, परंतु वह खरी चाल वालों से प्रसन्न रहता है।
परंतु वो खरी चाल वालों से प्रसन्न रहता है। जो खराई से चलते, जिनके मन खरे हैं, है ना, अगर वो गुनाह भी करते हैं ना, अगर वो पाप भी करते हैं ना, तो खराई से अपने परमेश्वर के सामने स्वीकार करते हैं। हालेलुया। प्रभु कह रहा है, कह रहा है जो टेढ़े हैं ना, जो टेढ़ी चाल चलते हैं, यहोवा उनसे घृणा करता है। मालूम है टेढ़ी चाल कौन चल रहे थे? अगर उस समय की बात करूं, bible में क्या लिखा है? यूहन्ना ने क्या कहा इन लोगों को अपने पास आते हुए देख के? लोग पास आ रहे थे, कौन आ रहे थे? शास्त्री, सदूकी और फरीसी पास आ रहे थे। और क्या कहते हैं यूहन्ना? हे सांप के बच्चों, है ना, क्या कह रहे थे? पता है उनकी चाल यूहन्ना को पता थी कि इनकी चाल टेढ़ी है, इसीलिए उसे सांप के बच्चे कहकर संबोधित किया कि ऐसे ऐसे चलते हैं, है ना, जहां मौका मिला सीधे, जहां मौका मिले टेढ़े। समझ रहे ना? सांप की एक क्वालिटी होती है। प्रभु के एक दास ने बताई और बहुत खूबसूरत बात मुझे लगी। सांप हमेशा ऐसे ऐसे चलता है, पर जब वो बिल में जाता है बिल्कुल सीधा जाता है। हालेलुया। बिल में जाता है बिल्कुल सीधा जाता है, बिल्कुल हमारी तरह भवन में आते हैं बिल्कुल सीधे, है ना, बहुत खूबसूरती से, बड़े आराम से सीधे दबे पांव वहां से घुसेंगे, जूते उतरेंगे, जूते उतार के अंदर आएंगे, चुपचाप बैठ जाएंगे, शोर ना हो जाए, है ना, बैठे रहेंगे आराम से बिल्कुल। और फिर जब ये घर पे जाते हैं तब पता चलता है असली वाला भाई तो बाहर आया है। समझ रहे ना क्या कह रहे हैं? ये हर जगह टेढ़े हैं, पर जब ये ऐसी जगहों पे होते हैं ना, खुदा की उपस्थिति में आते हैं तो बिल्कुल सीधे बन के आते हैं। यहूदा कैसे बन के आया? सीधा, मैं हूं। समझ रहे ना? वो जानता था कि मैं ही हूं, परमेश्वर के सामने झूठ बोल रहा है, कितना चतुर बन रहा है, कह रहा है क्या वो मैं हूं परमेश्वर, क्या वो मैं हूं यीशु मसीह? पता है यही है। इसीलिए यूहन्ना कहते हैं, कहते हैं सांप के बच्चों। आपको बताना चाहता हूं, परमेश्वर सबसे ज्यादा घृणा झूठ से करता है। जब आप bible में पढ़ेंगे ना, छह बातें वरन सात हैं जिनसे यहोवा को घृणा आती है, तो उसमें दूसरी ही बात लिखी है, झूठ बोलने वाली जीभ, है ना। जो झूठ बोलते ना, आज सुन के जाइएगा, झूठ आप कितना भी बोलिए, आप परमेश्वर से झूठ बोलने की कोशिश करते हैं, पर उसे सत्य पता है। आप उसे बेवकूफ तो नहीं बना सकते, मनुष्य को बना लीजिए। इसलिए खुदा कह रहा है कि उसे झूठ से नफरत है, उसे घृणा है, आपको हमेशा सच्चाई में बने रहना है, चाहे परिस्थिति कोई भी क्यों ना हो, बड़े से बड़ा गुनाह क्यों ना हो गया हो, अपनी सच्चाई पर, अपनी ईमानदारी पर बने रहें। कितनों ने डाकू के विषय में पढ़ा है जिसने उद्धार पाया? पढ़ा है? पढ़ा है ना? आपको मालूम है क्यों परमेश्वर ने उससे कहा कि तू आज ही मेरे साथ स्वर्गलोक में होगा, आज ही तू मेरे साथ फिरदौस में होगा। मालूम है क्यों? उसके एक ही बात थी जो मैंने जानी, पता है, वो अपनी सच्चाई पे बना हुआ था, वो ईमानदार था। उसने सच्चाई से एक बात कही, उसने कहा हे डाकू, तो वो सही दंड पा रहा है, उचित दंड पा रहे हैं, हम सब, हम दोनों उचित दंड पा रहे हैं, पर इसने कुछ नहीं किया।
है ना। हमने तो अपने गुनाहों की सजा पाई है, जो हम कर रहे थे हम उसका भाग पा रहे हैं, पर इसने कुछ नहीं किया। पर वो कहता है प्रभु जब तू अपने राज्य में आए तो मेरी सुधि लेना। yeshu ने उसी समय उसे कहा तो मेरे साथ फिरदौस में होगा। क्यों? क्योंकि yeshu हृदय की सच्चाई से प्रसन्न होता है। हालेलुया। वो प्रसन्न हो गया। उसने कहा इसने सच बोला, क्रूस पे लटका है, पीड़ा में, तकलीफ में है, फायदा नहीं उठाना चाह रहा, सच्चाई से कह रहा है प्रभु मेरा सच्चाई ये है, मैं पापी हूं, मैं बहुत गलत काम किए, अभी तक ये जो क्रूस पे आया हूं ना अपने गलत कामों की वजह से आया हूं, लेकिन खुदा मैं जानता हूं कि तू परमेश्वर का पुत्र है, ये मैं समझ गया हूं। इसलिए अपनी सच्चाई को प्रकट कर दिया उसने। और जब उसने प्रकट किया, परमेश्वर ने कहा तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। yeshu ने बोला तू आज ही मेरे साथ होगा। क्या खूबसूरत बात है। पता है ईमानदार था। क्या मैं और आप ईमानदार हैं खुदा के सामने? क्या मैं और आप सच्चे हैं परमेश्वर के सामने? अगर गलती करते हैं तो दिल ठोक के परमेश्वर से कहते हैं लॉर्ड मैंने किया है, मेरे से हुआ है। हम इतने चतुर बन चुके हैं, हम लोगों पे आरोप डालते हैं, उसने किया, इसने किया, ऐसा हो गया, वैसा हो गया। मैं आपको बताना चाहता हूं, बंद करिए इन झूठ को बोलना। झूठ, झूठा बन के परमेश्वर के सामने मत आइए। अगर आप ये सोचते हैं, है ना, आप कह रहे हैं इसने किया, उसने किया, आप मन में जानते हैं मेरे से हुआ है, मेरी गलती है, उसके बावजूद भी ये सारे काम करते हैं, झूठ बोल रहे हैं, तो परमेश्वर आपका न्याय करेगा। और पता है न्याय क्या है? bible में लिखा है बहन, पढ़े गए चेतावनी है, सुनिएगा, प्रकाशित वाक्य इक्कीस अध्याय उसके आठ पद से पढ़ेगा, प्रकाशित वाक्य इक्कीस आठ।
परंतु डरपोकों और अविश्वासियों और घिनौनों और हत्यारों और व्यभिचारियों और टोनों और मूर्ति पूजकों और सब झूठों का भाग
हाँ। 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 जी। हाँ। हाँ। क्या लिखा है bible में? और सब झूठों का भाग उस झील में मिलेगा
उस झील में मिलेगा जो आग और गंधक से जलती रहती है,
जो आग और गंधक से जलती रहती है।
जलती रहती।
झूठ बोलने वालों सावधान, परमेश्वर कह रहा है आपका भाग उस झील में होगा जो आग से गंधक से जलती रहती है। छोटी बातों में झूठ बोलते हैं ना, बहुत बोलते हैं, है ना, कई बार हमसे भी होता है, मैं स्वीकार करता हूं, मेरे से भी निकल जाता है, पर पता है मैं एक बात जानता हूं, अगर निकल गया तो उसके लिए खुदा से क्षमा मांगिए और उसे स्वीकार करने की ताकत रखिए। आज हम चूकते कहाँ हैं पता है? झूठ हर व्यक्ति बोल देता है, जाने या अनजाने, हर एक व्यक्ति बोलता है, पर पता है इसमें बड़ी बात नहीं है। बड़ी बात यह है कि खुदा के सामने आके स्वीकार करो, मैंने झूठ बोला है, मैंने अपराध किया है।
आपको बता रहा हूं, जिस घड़ी आप ये सीख गए उस घड़ी खुदा आपके अपराधों को क्षमा करता चला जाएगा। हालेलुया। ये मौका देता है परमेश्वर हमें कि हम पश्चाताप करें, हम रिपेंट करें, हम प्रभु से कहें प्रभु हमसे हो गया है, हमसे हो गया है। आपको बताना चाहता हूं, खुदा के पर्वत पर केवल वही रहेगा। पढ़िएगा बहन भजन संहिता पंद्रह एक दो क्या लिखा है, ध्यान से सुनिएगा। खुदा कुछ कह रहे हैं, परमेश्वर कुछ कह रहे हैं। भजन पंद्रह उसका पहला और दूसरा पद।
हे परमेश्वर, तेरे तंबू में कौन रहे?
हे परमेश्वर तेरे तंबू में कौन रहेगा?
कौन रहे?
भजन का लिखने वाला एक प्रश्न पूछ रहा है, किससे? परमेश्वर से। कह रहा है प्रभु तेरे तंबू में कौन रहेगा, तेरी उपस्थिति में कौन रहेगा, तेरे स्थान पर कौन रहेगा जो तूने तैयार किया है। पता है क्या लिखा है bible में? पढ़िए बहन।
वह जो खराई से चलता
पहला, वह जो खराई से चलता और धर्म के काम करता है और हृदय से सच बोलता है।
और धर्म के काम करता और हृदय से सच बोल सच बोलता है,
हालेलुया। आपको बता रहा हूं, परमेश्वर कह रहे हैं आप उस तंबू में रह सकते हैं, आप उसके तैयार किए गए स्थान में रह सकते हैं यदि आप हृदय से सच बोलते हैं, खराई से चलते हैं। खराई से मतलब हर एक चीज में खरे रहते हैं, चाहे गलती हो, गुनाह हो, पाप हो, खराई से स्वीकार कर लेते हैं कि हाँ मुझसे हुआ है, मुझसे हुआ है। हालेलुया। समझ रहे हैं? कह रहे हैं जो हृदय से सच बोलता है। आगे क्या लिखा है?
जो अपनी जीभ से निंदा नहीं करता और ना अपने मित्र की बुराई करता और ना अपने पड़ोसी की निंदा सुनता है।
जो अपनी जीभ से निंदा नहीं करता, ना अपने मित्र की बुराई करता, ना अपने पड़ोसी की निंदा सुनता है। प्रभु कह रहे हैं आपका मन बिल्कुल खरा होना चाहिए। आपको मालूम है आज संसार में खराई की बातें लोगों से बर्दाश्त नहीं होती, पता है ना? अगर आप खरा बोलोगे तो वो आपको अपनी हिस्सेदारी में नहीं रखेंगे, आप उस झुंड का हिस्सा नहीं होगे। मालूम है क्यों? क्योंकि आप खरे हैं और खरा व्यक्ति आजकल लोगों को पसंद नहीं आता। हालेलुया। उन्हें वही पसंद आता है जो उनके जीवन में उनके सामने तो बहुत अच्छा हो, है ना। bible का एक पद मुझे बड़ा याद आता है कि उसकी बातें तो मक्खन सी हैं। bible में लिखा है भजन संहिता में, उसकी बातें तो मक्खन सी हैं, पर पता है वो एक तेज तलवार है। आज लोग ऐसी संगतियां चाहते हैं, लोग यही चाहते हैं कि लोग बस हमारे सामने हमारी अच्छी अच्छी बातें करें, हमारे गुनाह ना बताएं, हमारे पाप ना बताएं, और जो गुनाह बता दे, जो गलतियां बता दे, वो सबसे बड़ा दुश्मन है।
है ना। पर मैं आपको बोलना चाहता हूं, आप अपनी खराई पर बने रहिए, अपनी सच्चाई पर बने रहिए। आप अगर सच्चे हैं तो निश्चय परमेश्वर आपकी ओर खड़ा होगा। हालेलुया। दुनिया चाहे कुछ भी करे, परमेश्वर आपकी सच्चाई को जानता है कि आपने सच्चाई में होकर सारे काम किए, इसलिए खुदा आपके साथ खड़ा होगा। मनुष्य खड़े हो या ना हो, खुदा आपके साथ है। हालेलुया। पर परमेश्वर क्या कह रहे हैं? कह रहे हैं आपको सच्चाई से चलना है। कोई ऐसा काम मत करिए जो यहूदा के समान है। आज आपको एक मौका परमेश्वर ने दिया, यहूदा के पास आया पर उसने मौके का यूटिलाइज नहीं किया और चतुर बन गया और इनोसेंट बनकर परमेश्वर के सामने आ गया। प्रभु क्या वो मैं हूं? सब कुछ जानते हुए आज आपसे कहना चाहता हूं, आप जानते हैं, मुझसे बेहतर जानते हैं। खुदा और आप दोनों ही एक बात जानते हैं कि आपका जीवन कैसा है। मैंने एक पिछले दिनों एक बात कही कि आपका खुदा जानता है, चाहे मनुष्य जाने या ना जाने, पर खुदा जानता है कि आप कैसे हो, है ना? कैसे हो आप, भीतर से कैसे हो, बाहर से कैसे हो, प्रभु सब कुछ जानता है। और जब वो जानता है तो आपको उसके प्रति ईमानदार रहना है। जब उसने यहूदा को मौका दिया, यहूदा को कहना चाहिए था, प्रभु मैं हूं, प्रभु मैंने बुरा माना, मेरे को क्रोध आया परमेश्वर जब तूने कहा, मैं गुस्से में गया और मैंने जाकर प्रभु इन लोगों से समझौता कर लिया और मैंने षड्यंत्र रचा कि आपको पकड़वाऊं। पता है यीशु मसीह खुश होते, यीशु मसीह खुश होते और उससे कहते, कोई बात नहीं बेटा, गलती करी पर तूने स्वीकार करा, ये बड़ा काम है। आपको बताना चाहता हूं, ये सबसे बड़ी गलती थी यहूदा की, सबसे बड़ी गलती थी और एक मौका उसने गवा दिया। पर मैं चाहता हूं आप इस मौके को कभी ना गवाएं। आप खुदा के साथ ईमानदार बने रहें। आप हमेशा ईमानदारी से हर एक चीज को कबूल करें, स्वीकार करें, है ना? आपको बड़ा मजा आएगा, मैं आपको बता रहा हूं। प्रभु ने कहा ना, वो हृदय की सच्चाई से प्रसन्न होता है, तो जब वो प्रसन्न होता है तो पता है आप भी प्रसन्न होंगे। हालेलुया। जब मैं एडिक्शन में था, जब मैं सिगरेट पीता था और जब मैंने उसका अंगीकार किया भरे चर्च में, भरे चर्च में मैंने स्वीकार किया कि मैंने गलती करी, मैं सिगरेट पीता था, ये करता था। आपको मालूम है, जैसे मैं बाहर निकल के आया, गवाही से पहले, अंगीकार से पहले मेरे अंदर डर था, मेरे घर वाले क्या कहेंगे, लोग क्या कहेंगे, क्या समझेंगे मुझे। पर पता है खुदा ने जब मुझे वो हियाव दिया और मैंने जाके स्वीकार करा भरे चर्च में, आपको मालूम बाहर निकलते ही मैं सातवें आसमान पे था। मेरी खुशी का ठिकाना नहीं था। पता मुझे लग रहा था, ओ मैंने कितना भारी बोझ उतार दिया अपने ऊपर से, वरना मैं इसी बोझ के तले दबे रहता कि प्रभु मैंने स्वीकार नहीं किया। हालेलुया। और पता है वही लोग जो मेरे साथ रहते थे ना किसी समय में, वही मेरी बुराइयां करते दुनिया भर में, आज प्रचारक बन गया है, है ना, क्योंकि मैंने स्वीकार नहीं किया होता तो वही कह रहे होते, कह रहे हम तेरे कामों को जानते हैं, पर अब मुझे पता है मैंने सबके सामने स्वीकार किया है, कोई मुझ पे उंगली नहीं उठाएगा, क्योंकि वो जानते हैं कि इसने तो अपनी गलती स्वीकार कर ली और मैंने विरोधियों का मुंह बंद करा। हालेलुया। मैं आपको क्या कहना चाहता हूं, हमेशा ईमानदार रहिए खुदा में, विश्वास योग्य रहिए, सच्चाई से चलिए। अगर गलती हो गई है तो स्वीकार करिए, इतना कलेजा रखिए कि आप अपनी गलतियों को मान सके। सबसे ज्यादा मैं अपनी उसमें कहूं, अच्छा व्यक्ति जो मैंने अपने अनुभव में पाया है वो व्यक्ति है जो सच्चाई से कभी डरता नहीं है, सत्य से कभी डरता नहीं है। सत्य से मतलब कि वो अपने पासवान के सामने भी जाके कह सकता है मेरे से ये गलती हो गई है, मेरे से ये गुनाह हो गया है, और अपने परमेश्वर से तो वो कहता ही है। हालेलुया। अगर आप ऐसे बन रहे हैं, आपकी दशा यहूदा की तरह है, तो आज मौका दिया है खुदा ने, है ना। खुदा के सामने जाके अंगीकार करिएगा, अंगीकार करिएगा। जब आप अंगीकार करेंगे परमेश्वर के सामने जाकर, तो परमेश्वर आपको क्षमा करेगा और आप आनंद के साथ प्रार्थना कक्ष से बाहर आएंगे। Hallelujah, hallelujah. और फिर उसी ईमानदारी को कैरी करके रखिएगा, उसे खोने मत दीजिएगा, तो आप देखेंगे आपकी जो आत्मिक जीवन है वो बढ़ता चला जाएगा, वो ग्रो, ग्रोथ में आ जाएगा। हालेलुया। करेंगे, करेंगे। आप एक्सेप्ट करिए, फिर देखिएगा कितना आपको आनंद मिलेगा। हर एक, चाहे छोटा पाप बड़ा पाप, आप एक्सेप्ट करिएगा खुदा के सामने, और हो सके आप बता सकते हैं। अगर आप parmeshwar ka vachan में लिखा है, यदि कोई अपने अपराधों को उजियाले में ले आता है ना, अपने अंधकार की बातों को ज्योति में ले आता है, तो वो क्या करता है, वो अपने लिए एक सेफ्टी साइड रखता है। आपको मालूम है, सेफ, सेफर साइड है। उसको सेफर साइड पता है कि मैंने अब ज्योति में अपने गुनाहों को ला दिया, अब मेरा परमेश्वर मेरी रक्षा करेगा। हालेलुया। समझ गए? तो उम्मीद करता हूं आज के वचन आपसे बात किया है, और यदि बात किया है तो जो यहाँ है वो मुझे बता सकते हैं, जो ऑनलाइन है मैं चाहता हूँ आप भी ज़रूर से जब आप इस मैसेज को सुन रहे हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर से बताइए आपका यदि कोई भी अंगीकार है, कोई prayer रिक्वेस्ट है, या कुछ भी चीज़ जो आपने इस word से सीखी है। मैं जानता हूं परमेश्वर ने आपकी दशा आपको दिखाई है, परमेश्वर ने आपकी, अ, दशा को आपको बता दिया है, और यदि आप टूट गए हैं इस बात से, आपने भी बहुत झूठ बोला, बहुत चीज़ें करी, आप बहुत परमेश्वर के सामने ऐसे बने जैसे आप हैं नहीं, तो आपको एक रिपेंट करने की ज़रूरत है, खुदा से क्षमा मांगने की ज़रूरत है, पिता से कहना है कि पिता मुझे क्षमा कर दीजिए। आइए हम लोग प्रार्थना करें और परमेश्वर से इस बात के लिए क्षमा प्राप्त करें। जिनके मन में ऐसी कोई भी बात है तो वो परमेश्वर के सामने मान सकते हैं, स्वीकार कर सकते हैं।
ग्रहण कर सकते हैं। लॉर्ड, मेरे से ये हुआ, मेरे से ये गलती हुई, प्रभु मुझसे बात कर, मुझे क्षमा कर। अगर आपका मन सच्चाई के साथ परमेश्वर के सामने है, क्योंकि वो मनों को जांचने वाला परमेश्वर है, और उसने कहा कि वो हृदय की सच्चाई से प्रसन्न होता है। आइए मिलकर अपने हृदय की सच्चाई उसको दिखाएं, प्रार्थना करें। हर एक जन प्रार्थना करें। मैं चाहता हूं आप जहां कहीं भी हैं, जिस भी स्थान पर हैं, प्रार्थना करें और अपनी सच्चाई अपने परमेश्वर को दिखाएं। कहें, परमेश्वर ये मेरी सच्चाई है प्रभु, मैंने दुनिया से छुपाया, मैंने लोगों से छुपाया, पर प्रभु आज मैंने जान लिया कि मैं आपसे नहीं छुपा सकता, वरन ये तो मेरे लिए एक मौका है कि मैं क्षमा पाऊं, मैं माफ किया जाऊं, और मैं इस मौके को गंवाना नहीं चाहता। आइए अपने हाथों को उठाकर इस बात को कहें कि खुदा, मैं आपका धन्यवाद करता हूं कि आपने इस बात को प्रकट किया। हाँ परमेश्वर, ये मौका मेरे पास है, मैं इसे गंवाना नहीं चाहता। मैं अंगीकार करता हूं, मैं अंगीकार करता हूं, मैं स्वीकार लेता हूं परमेश्वर, स्वीकार करता हूं जो भी पाप है, जो भी बातें हैं परमेश्वर, जो भी नकाब की तरह मैंने ओढ़ा, हाइड किया, दुनिया से भी परमेश्वर और आपसे भी हाइड करने का प्रयास किया, उन बातों को आपके सामने रखता हूं, मानता हूं प्रभु। नीति वचन 28:13 के अनुसार प्रभु मेरे अपराधों को क्षमा कर दीजिए परमेश्वर, दया कर दीजिए मुझ पर, मुझे आपकी दया चाहिए प्रभु। आपके वचन में लिखा है न्याय पे दया जयवंत है। और प्रभु उसी दया के तले मैं आना चाहता हूं, मैं आना चाहती हूं। कहिए परमेश्वर से, हाँ प्रभु हम जानते हैं कि हमने ये सब किया, हमें क्षमा करें। हाँ प्रभु हमें क्षमा करें। इस अवसर को हमने बहुमूल्य जान लिया। इस अवसर में हम अपने आप को देख पा रहे हैं परमेश्वर, हम अपनी दशा को देख पा रहे हैं प्रभु कि हमने कितना झूठ बोला, कितने जगह प्रभु हम गलत होते हुए भी प्रभु हमने ये प्रेडिक्ट किया कि हम ठीक हैं। प्रभु हमें क्षमा कर, हमें क्षमा कर, हमें माफ कर कि आज के बाद हम इन बातों में ना पाए जाएं, वरन प्रभु सच्चाई से चलें ताकि तेरे तंबू में निवास कर सके। यीशु मसीह के नाम में मांगते हैं, आमीन।